बच्चों, हम Class 7th में Algebraic Expressions Chapter 12 ले रहे हैं बच्चों। इसमें एल्जेब्रा के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि एल्जेब्रा क्या है, Algebraic Expressions क्या है, टर्म्स क्या है और मोनोमियल, बाइनोमियल, इनके कोफिशिएंट क्या है और इनका जो आपस में ऑपरेशन मतलब इनमें एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, उन सब पे डिस्कस करेंगे बच्चों। तो सबसे पहले मैं जो इसकी जो Introduction है, Introduction पार्ट में जो मेन चीज़ें हमको मालूम होना चाहिए वो मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। आप ध्यान से देखिएगा और इसको अपने नॉलेज में बनाए रखिएगा। Algebraic Expressions है ना, तो Algebraic Expressions कैसे बनता है, किसे कहते हैं एल्जेब्रिक? तो देखिए, combining variables with constant to make algebraic expression. इसका मतलब हुआ कि वेरिएबल किसे कहते हैं, जैसे देखिए बच्चों, X, Y, Z, L, M, N, P, है ना, ये सब हम इनको वेरिएबल्स में काउंट करते हैं। और इसका मीनिंग क्या होता है वेरिएबल का बच्चों, अल्फ़ाबेट्स के जो लेटर्स है इनको हम जनरली वेरिएबल से डिनोट करते हैं। और वेरिएबल का मतलब होता है जिसका मान मालूम नहीं हो। इसका मान कुछ भी हो सकता है, एक्स का मान 2 भी हो सकता है, 5 भी हो सकता है, माइनस टू भी हो सकता है, 0 भी हो सकता है। जिसकी वैल्यू हमको मालूम नहीं होते, होती है, जो चेंज हो सकती है, कुछ भी मान आ सकता है, उनको हम वेरिएबल कहते हैं, है ना, जो वेरी करता है मान, स्थिर नहीं है जिसका मान। और एक होता है कांस्टेंट, जो नंबर्स रहते हैं वो सब कांस्टेंट होते हैं, है ना। जैसे ये 3 है, 5 है, है ना, 0 है, माइनस टू है, 10 है, ये सब क्या है, कांस्टेंट में आएँगे। ये वेरिएबल है बच्चों। और मैंने यहाँ लिखा 0, 5, माइनस टू, 3, 30 या जो भी लिखे, ये सब कांस्टेंट है बच्चों। ये वेरिएबल हुए या कांस्टेंट हुए, जिन जो चेंज नहीं होते हैं, जिसका मान फिक्स होता है वो कांस्टेंट कहलाते हैं, जिनका मान बदलता रहता है वो वेरिएबल कहलाते हैं। तो Algebraic Expressions कैसे बनता है, तो Algebraic Expressions कैसे बनता है बच्चों, वेरिएबल और कांस्टेंट को आपस में इनका मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, इनको आपस में ऑपरेशन करने को क्या बोलते हैं, एल्जेब्रा। जैसे x में अगर मैंने 2 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये टू एक्स Algebraic Expressions हो गया, या x वेरिएबल है और 2 क्या है, कांस्टेंट। मैंने अगर इसमें 1 से भी मल्टीप्लाई किया होता है तो वन एक्स या x भी क्या है, Algebraic Expressions कहलाएगा आपका। अगर मैंने इसमें डिवाइड कर दिया तो ये भी Algebraic Expression है। अगर मैंने इसमें एक्स में कुछ ऐड कर दिया तो ये भी Algebraic Expression है। अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर दूँगा तो ये सारे यानी वेरिएबल और कांस्टेंट से मिलकर आपस में इनके ऑपरेशन से मिलकर जो एक्सप्रेशन बनता है वो Algebraic Expression कहलाता है। ठीक, तो आगे और डिटेल में आपको एक्सप्लेन करता जाऊँगा जहाँ जहाँ ज़रूरत लगे। अभी आपको ये समझ में आया होगा कि कांस्टेंट और वेरिएबल आपस में ऑपरेशन करके उनका आपस में प्लस माइनस डिवाइड करके जो रिजल्ट मिलता है वो Algebraic Expression कहलाता है। अब टर्म्स ऑफ एन एक्सप्रेशन, तो जैसे Algebraic Expression जैसे मैंने लिखा टू एक्स प्लस थ्री, है ना, तो ये एक Algebraic Expression हो गया बच्चों, है ना, जिसमें वेरिएबल भी है और कांस्टेंट भी है, ये मिलके एल्जेब्रिक। अब एक्सप्रेशन में यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जैसे ये एक से अधिक टर्म्स मिलती है तो वो एक एक्सप्रेशन, तो टर्म्स किसे कहते हैं, तो जैसे ये Algebraic Expression में है तो ये टू एक्स और ये थ्री, ये दोनों अनलाइक होना चाहिए, अलग-अलग है, तो ये इसकी ये, ये एक टर्म हो गई, ये दूसरी टर्म्स हो गई, और ये दो टर्म्स मिलके क्या बना दिया इन्होंने, एक्सप्रेशन बना दिया। तो ये टू एक्स भी एक, एक टर्म है और थ्री भी टर्म्स कहलाएगी इसकी। ऐसे और भी टर्म्स हो सकती जैसे three x Y plus five x plus six, तो यहाँ पर तीन अलग-अलग टर्म्स हो गई। ये, ये अलग टर्म्स है, ये भी अलग है और ये भी अलग है, अनलाइक है ना। लाइक अनलाइक क्या होता है वो भी मैं आगे समझाने जा रहा हूँ। तो ये दो टर्म्स होती है तो इसको बाइनोमियल कहेंगे, तीन टर्म्स होगी तो ट्राइनोमियल कहेंगे, और वो तीनों अनलाइक होना चाहिए। अब अनलाइक क्या होती है, लाइक क्या होती है, आगे मैं आपको बताऊँगा बच्चों, है ना। अब आते हैं इसमें फैक्टर ऑफ ए टर्म्स, है ना। जैसे कोई टर्म्स है ये टू एक्स है ना, इसमें दो टर्म्स है, तो इस टू एक्स के अगर फैक्टर करेंगे तो टू एक्स के जो फैक्टर होंगे टू और इंटू एक्स, ये दो फैक्टर हो गए, या टू और एक्स भी कह सकते हैं। इसके दो फैक्टर क्या हो गए, टू और एक्स हो गए, है ना। ऐसे थ्री एक्स वाई लेंगे तो थ्री एक्स और वाई इसके फैक्टर कहलाएँगे बच्चों। तो फैक्टर यानी उनका आपस में प्रोडक्ट कर देते हैं, वो उसका फैक्टर कहलाता है बच्चों। अब यहाँ पर देखिए, जैसे कोई एक एक्सप्रेशन लिया, ये एक आप एक ट्री बनाया हुआ है, तो five x Y plus three Z ये Algebraic Expression है, है ना। इसमें दो टर्म्स से मिलकर बना है। तो टर्म्स कौन सी, तो ये एक्सप्रेशन है, एक्सप्रेशन को अगर तोड़ेंगे तो टर्म्स में टूटेगा। तो यहाँ दो टर्म्स है, अगर तीन होती तो तीन टर्म्स लिखते, अभी यहाँ दो टर्म्स हैं, दोनों अनलाइक होना चाहिए, तो अनलाइक है, ये एक्स वाई है और ये जेड है, यानी ये सेम वेरिएबल नहीं होना चाहिए, अलग अलग वेरिएबल होना चाहिए तो वो अनलाइक बनती है। सेम वेरिएबल होंगे, अगर यहाँ भी एक्स वाई होता तो वो लाइक टर्म हो जाती। तो ये अनलाइक टर्म दो टर्म्स हो गई। अब इस टर्म्स को हम क्या करते हैं, फैक्टराइज कर सकते हैं। तो इसके तीन फैक्टर हो गए, फाइव एक्स और वाई, और थ्री जेड के भी दो फैक्टर हो गए, थ्री और जेड। तो फैक्टर से टर्म्स बनती है और टर्म्स आपस में मिलके Algebraic Expressions बनाते हैं। अब आते हैं बच्चों इसके बाद में कोफिशिएंट ऑफ द टर्म्स। जैसे आपको यहाँ पर एक टर्म्स दी थी five x y plus three Z. अगर आपसे पूछे कि एक्स वाई का कोफिशिएंट क्या है तो हम कहेंगे फाइव, जेड का कोफिशिएंट क्या है तो कहेंगे थ्री। तो कोफिशिएंट का मतलब होता है इनके आगे जो नंबर्स लिखा हुआ है इनमें जिसका मल्टीप्लाई हो रहा है जिस नंबर का, वो इसका कोफिशिएंट होगा। अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया डब्ल्यू, इसका कोफिशिएंट क्या है, तो यहाँ कोई नंबर नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन कुछ भी नहीं होता है तो वन कोफिशिएंट हो जाता है, वन का मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो इसका कोफिशिएंट वन होगा। तो कोफिशिएंट मतलब आपको समझ में आ रहा है बच्चों, जिस वेरिएबल की बात कर रहा है उसके उसमें जिसका भी मल्टीप्लाई डिवाइड या जो भी हो रहा है उसके आगे पीछे जो संख्या है मल्टीप्लिकेशन में है, है ना, तो वो उसका क्या है, कोफिशिएंट कहलाएगा। कभी कभी देखो मल्टीप्लिकेशन का मतलब ये है, जैसे मैंने लिखा वन बाई टू, यहाँ पर टी लिख दिया, तो टी का वेरिएबल कोफिशिएंट क्या है, तो वन बाई टू कहलाएगा बच्चों, है ना। तो यह टू से डिवाइड हो रहा है, लेकिन ये वन बाई टू क्या है, टी में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो टी का कोफिशिएंट क्या हो गया, वन बाई टू, ठीक है। तो कोफिशिएंट मतलब जिस वेरिएबल की बात कह रहा है उसके आगे जिस संख्या का मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी उसमें जिसका मल्टीप्लाई हो रहा है वो उसका कोफिशिएंट कहलाएगा बच्चों। अगर कभी-कभी जैसे यहाँ पूछ लिया इसमें कि x का कोफिशिएंट बताओ, तो x में फाइव वाई का मल्टीप्लाई हो रहा है, तो x का कोफिशिएंट फाइव वाई होगा। अगर उसने पूछा y का कोफिशिएंट बताओ इस टर्म में, फर्स्ट टर्म में, तो फाइव एक्स इसका कोफिशिएंट होगा। और अगर पूछा एक्स वाई का कोफिशिएंट क्या है तो फाइव होगा बच्चों। तो ये भी आपको नॉलेज में रखना है, जिस वेरिएबल के बारे में बात कर रहा है उसके आगे पीछे जिन संख्याओं का मल्टीप्लाई हो रहा है वो उसके कोफिशिएंट हो जाएँगे। नेक्स्ट, लाइक टर्म और अनलाइक टर्म पढ़ेंगे। तो लाइक टर्म क्या होता है, जैसे मान लो एक Algebraic Expressions यहाँ लिखा हुआ, तो इसकी डेफिनेशन अगर हम पढ़े तो उसको क्या कहेंगे, व्हेन टर्म्स है सेम एल्जेब्रिक फैक्टर्स, जिसके फैक्टर्स सेम हो। सेम से मतलब होता है वेरिएबल सेम होना चाहिए, नंबर आपके चेंज हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, नंबर को नंबर ही बोलते हैं। तो जैसे ये है माइनस सिक्स और थ्री, तो ये नंबर्स में काउंट होंगे, लेकिन इसके फैक्टर क्या हो गए, एक तो नंबर हो गया, दूसरा होगा एक्स, तो इसका एक्स, वाई तो वाई, नंबर अलग हो सकते हैं लेकिन वेरिएबल सेम होना चाहिए। तो इन दोनों के वेरिएबल सेम है तो इसलिए ये लाइक टर्म है, है ना। इसमें वाई नहीं है बच्चों, इसलिए ये ये लाइक टर्म में काउंट नहीं होगा। इसमें भी एक्स वाई नहीं है तो ये लाइक टर्म में काउंट। लाइक टर्म कौन कौन सी हुई यहाँ? थ्री एक्स वाई और सिक्स एक्स वाई, ये लाइक टर्म हो गई यहाँ पर, है ना। कौन कौन सी लाइक टर्म कौन सी हो गई? Like terms three x y and six x y, ये दोनों लाइक टर्म हो गई। अब आता है अनलाइक टर्म। तो अनलाइक टर्म किसे कहते हैं बच्चों? When terms have different algebraic factor, जिसके फैक्टर अलग अलग हो। जैसे अगर बात करें तो ये दोनों अनलाइक कहलाएगी। कौन कौन सी? Three x y and five x, ये अनलाइक है क्योंकि इसमें इसके फैक्टर है x three into x into y, यानी एक्स और वाई है, इसमें सिर्फ एक्स है, यानी वेरिएबल सेम होना चाहिए, यहाँ वेरिएबल डिफरेंट है इसलिए अनलाइक है। ऐसे ही अगर फाइव एक्स और सिक्स एक्स वाई को लेंगे तो ये भी अनलाइक है, अगर सिक्स एक्स वाई और फोर को लेंगे तो ये भी अनलाइक है, फाइव एक्स और फोर को लेंगे तो ये भी अनलाइक है। वेरिएबल सेम होना चाहिए, इनमें वेरिएबल सेम नहीं है इसलिए अनलाइक। जबकि थ्री एक्स वाई और सिक्स वाई में वेरिएबल सेम आ रहे हैं, नंबर अलग हो सकते हैं, वेरिएबल सेम होना चाहिए तो ये लाइक टर्म हो जाएगी। अब आते हैं बच्चों मोनोमियल। तो मोनोमियल किसे कहते हैं? जिसमें सिर्फ सिंगल टर्म हो। क्या हो बच्चों? जिसमें एक ही पद हो उसको मोनोमियल कहते हैं। जैसे बच्चों एग्जाम्पल देता हूं मैं, जैसे यहाँ से देखिए ये थ्री एक्स वाई ये भी मोनोमियल कहलाएगा। एक, एक ही पद हो, ये अभी जुड़ा हुआ नहीं है, मतलब आपस में ऑपरेशन नहीं हो रहा है। अगर मैंने यहाँ फोर लिख दिया तो ये भी आपका मोनोमियल में आएगा। फाइव एक्स लिख दिया तो ये भी मोनोमियल में आएगा, ठीक है ना। फाइव एम लिख दिया तो ये भी मोनोमियल में आ जाएगा। तो मोनोमियल मतलब एक पद हो जिसमें एक्सप्रेशन में, यानी वो मोनोमियल कहलाएगा। बाइनोमियल यानी जिसमें दो अनलाइक टर्म्स हो, मीन्स जैसे मैंने एग्जांपल दिया आपको three x y plus four, ये दोनों अनलाइक है तो ये बाइनोमियल हो गया। फोर प्लस फाइव एक्स ये भी जिसमें टू टर्म्स हो, है ना, ऐसे फोर प्लस फाइव एम ये भी बाइनोमियल है बच्चों। तो बच्चों इसको कैसे डिफाइन करेंगे बाइनोमियल को? An expression which contain two unlike term, ये याद रखिएगा अनलाइक यानी दोनों टर्म्स डिफरेंट होना चाहिए, अनलाइक वेरिएबल सेम नहीं होना चाहिए इनके, है ना, इसको हम अनलाइक टर्म बोलते हैं। तो दो टर्म से मिलके बाइनोमियल बनता है, सिंगल टर्म्स रहती है उससे मोनोमियल। और ऐसे ट्राइनोमियल में क्या हो जाएगा, which contain three unlike terms, यानी क्या हो जाएगा, जैसे इनसे ही बना लेते हैं हम। क्या बनाया बच्चों, देखिए मैंने लिखा three x y plus four plus five m, तो ये थ्री अनलाइक टर्म, इनमें वेरिएबल तीनों में डिफरेंट है इसलिए ये अनलाइक, और जिसमें तीन अनलाइक टर्म्स होती है वो ट्राइनोमियल हो जाएगा बच्चों।
और बच्चों, इससे तीन से ज़्यादा टर्म्स होते हैं तो उनको हम पोलिनोमियल बोलते हैं। पोलिनोमियल इनको भी हम पोलिनोमियल बोल सकते हैं। और पोलिनोमियल में एक चीज़ आगे आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वेरिएबल जो है, इनके ऊपर जो पावर रहेगी वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, मीन्स होल नंबर होना चाहिए, उसे हम पोलिनोमियल कहते हैं। नेगेटिव नहीं होना चाहिए। ये आगे आपको आएगा तो मैं बता दूंगा। लेकिन मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल यानी ऐसे Algebraic Expressions जिनकी पावर होल नंबर होती है उनको हम पोलिनोमियल कहते हैं। वो उसी में मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल और उससे ज़्यादा टर्म्स होती है तो उनको पोलिनोमियल कहते हैं बच्चों। तो ये Introduction पार्ट यहाँ पर कंप्लीट होता है। आगे जहाँ पर भी ज़रूरत होगी मैं आपको एक्सप्लेन करता जाऊँगा। Okay, thank you, have a nice day.